एनडीए के 26 महिला सांसदों ने स्पीकर के पास राहुल गांधी को लेकर के कंप्लेन दर्ज कराया है flying kiss मामले को लेकर के। और स्मृति ईरानी जो केंद्रीय मंत्री हैं, उन्होंने राहुल गांधी के संस्कार पर सवाल खड़े किए हैं। हमारे साथ इस मसले पर बातचीत के लिए मौजूद हैं कांग्रेस विधायक नीतू कुमारी, इनसे जानेंगे। मैम, ये जो पूरा प्रकरण है, क्या कहेंगे?
वहाँ तो सदन में flying kiss का कोई मामला ही नहीं है। हमारे नेता राहुल जी flying kiss दिए ही नहीं है। अगर राहुल जी flying kiss दिए हैं तो वहाँ 26 महिला थी और और पार्टी की भी महिलाएँ थी। तो स्मृति ईरानी जी कैसे समझ गई कि हमको राहुल जी flying kiss दे रहे हैं? जैसे लाल कपड़ा को देख के भैंस भड़कती है, वैसे हमारे नेता को देख के स्मृति ईरानी जी भड़कती हैं और संस्कार की बात करती हैं। मेरे नेता पे हमेशा आरोप लगाया जाता है, अनर्गल बयान दिया जाता है। यहाँ तक कि प्रधानमंत्री मोदी जी सदन में बोले हैं विधवा महिला, तो उस समय महिलाओं का अपमान नहीं होता है क्या? उसके लिए प्रधानमंत्री को माफ़ी मांगना चाहिए। और जहाँ तक मेरा जो सवाल है, मैं तो अभी भी बोल रही हूँ कि इस भारत देश में लड़की और महिलाओं की कमी नहीं है। हमारे पर जो राहुल जी नेता हैं वो शादी नहीं किए हैं, अभी उनको शादी करने का मन हो जाएगा तो बहुत सारी महिलाएँ लड़की उनसे शादी करने के लिए तैयार हैं। तो वो स्मृति ईरानी जिनकी उम्र 50 साल है, उनको flying kiss क्यों देंगे भाई?
आपने एक
कोई सवाल ही नहीं है। सरकार उनकी है, स्पीकर उनका है। अगर ऐसा कुछ घटना घटी है तो वो जांच करवा ले, फुटेज कैमरा जो है उसको दिखवा ले, और राहुल जी ऐसा कुछ किए हैं तो उन पे कार्रवाई होना चाहिए। अगर स्मृति ईरानी जी मेरे नेता को बदनाम करने के लिए ऐसा साजिश रची हैं तो उन पे भी कार्रवाई होना चाहिए। ये लोग संस्कार की बात करते हैं कि हम लोग संस्कारी हैं। आज मणिपुर में महिलाओं के साथ कितना अत्याचार किया गया है, वहाँ महिलाओं को अपहरण किया जाता है, उनका कपड़ा खोल के निकेट करके परेड कराया जाता है, तो वहाँ भाजपा के संस्कार कहाँ है? जो वहाँ भाजपा की सरकार है, वहाँ स्मृति ईरानी जी उस मामले पर क्यों नहीं बयान देती हैं? अगर मेरे बयान से स्मृति ईरानी जी को कोई कष्ट हुआ है तो मेरी बड़ी बहन जैसी हैं, उससे मैं माफ़ी भी मांग रही हूँ।
अच्छा, स्मृति ईरानी सवाल संस्कारों को लेकर के उठा रही हैं, आपने भी एक कुछ कहा है उनको लेकर के, उस बयान पर क्या
मैं तो अभी भी बोल रही हूँ कि उनके बारे में भी लोग बोलता है, टीवी के चैनल के माध्यम से हम लोग भी देखते हैं कि स्मृति ईरानी जी की एक सहेली थी जो बुरा समय में स्मृति ईरानी जी को मदद की थी, अपने घर में रखी थी, उनके पति को भड़का के ये खुद शादी कर ली। तो ये कितनी संस्कारी हैं, सब लोग जानता है।
अच्छा, स्मृति ईरानी ही राहुल गांधी को लेकर क्यों अधिक हमलावर है?
चूँकि अमेठी से वो सांसद हैं, और वो हमेशा राहुल जी वर्सेज स्मृति ईरानी का लड़ाई बनाना चाहती हैं। इस बार उनका क्षेत्र में बहुत स्थिति खराब है। 2024 का जो चुनाव होने वाला है उसमें राहुल जी वहाँ से चुनाव लड़ेंगे, उनका जीत निश्चित है। इसलिए वो अपने को हाईलाइट होने के लिए, सहानुभूति बिटोरने के लिए ऐसा मामला उठाती हैं।
तो सुना आपने नीति कुमारी को, उन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा कि हाईलाइट होने के लिए स्मृति ईरानी इस प्रकार का मुद्दा उठा रही हैं। अमेठी में इस बार राहुल गांधी की जीत होगी और उन्होंने स्पष्ट किया कि इस मामले में जांच हो, जो भी दोषी हो कार्रवाई हो। और उन्होंने ये भी बताया कि इस मामले में राहुल गांधी को बदनाम करने की भाजपा कोशिश कर रही है। ईटीवी भारत के लिए पटना से कृष्ण नंदन।